नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका हमारे इस चैनल sharmaji property में। फ्रेंड्स, फिर से आ गया हूँ एक और बहुत ही लग्जरी लोकेशन में property को लेकर। मकान बनाया हुआ है यहाँ पर एक अच्छी खासी लोकेशन में, बेस्ट क्वालिटी में। दोस्तों इसके बारे में सारा कुछ बताऊँगा स्टार्टिंग से एंड तक। दोस्तों जो मकान है 30 बाई 45 का है। क्वालिटी देख के आपको पता चल रहा होगा किस तरह की यहाँ पे क्वालिटी को मेंटेन किया गया है, क्या लोकेशन है, सारी चीज़ें हम इसमें कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स ये सामने का देख सकते हैं पूरा स्ट्रक्चर है। तो ये भैया हैं, ये बताएंगे सारी चीज़ें। तो भैया अपना पहले नाम बताइए।
सूर्य प्रताप सिंह भदौरिया।
जी। तो भैया आप यहाँ पे ये सारे मकान का कंस्ट्रक्शन कराते हैं, तो इस एक बार यहाँ पे लोकेशन आप बता दीजिए कौन सी लोकेशन है।
जी। ये भिंड रोड पे द्वारका सिटी है,
अच्छा, द्वारका सिटी पड़ती है। तो जैसे किसी को आना हो तो यहाँ पे महाराजपुरा के पास से आ सकता है,
महाराजपुरा थाने से पास में है जी, भिंड रोड पर।
आगे भिंड रोड पर। जी। तो अब ये बताइए कि यहाँ पर जो ये मकान बनाया गया है, सबसे पहले ये बताइए कि जो ये कॉलोनी, इसका नाम द्वारका सिटी है, और ये रोड ये फ्रंट में कितने फुट का है?
जी जी जी। 25 फीट
25 फीट का रोड दिया गया है और सीवर वगैरह सारी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है ना।
जी, सब कंप्लीट।
तो चलिए, जैसे कि आपने ये मकान बनाया, इसके बारे में हमें बताइए सबसे पहले क्या इसका साइज वगैरह।
ये आपका 30 बाई 45 का है और इसमें 3 बेडरूम, 3 बाथरूम, हॉल किचन है।
30 बाई 45। जी। तो चलिए अभी अंदर हमें बताइए किस तरह से यहाँ पे काम किया गया है, क्या क्या चीज़ें हैं,
ये पोर्च हो गया आपकी कार पार्किंग के लिए और ये आपका ओपन एरिया है।
तो इसका साइज़ क्या है।
ये पोर्च आपका जो है ये आपका 20 फुट का है, 11 बाई 20,
जी जी। तो इसमें कोई बड़ी गाड़ी भी लगा सकता है, कोई सेडान भी, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है।
आराम से।
अंदर की तरफ चलते हैं। क्वालिटी देख के आपको पता चल रहा होगा किस तरह की यहाँ पे क्वालिटी मेंटेन किया है। तो भैया यहाँ के बारे में बताइए, ये क्या है
ये ड्राइंग रूम है,
और इसका साइज के बारे में एक बार बता दीजिए।
ये 20 बाई आपका 11 है
20 बाई 11 का। यहाँ पर देखिए इसमें फॉल सीलिंग भैया करके दे रहे हैं।
जी।
और चलिए अब हम अंदर की तरफ चलते हैं। यहाँ पे क्वालिटी आप चेक कर लीजिए इस तरह की।
ये आपका डाइनिंग एरिया,
और डाइनिंग एरिया का क्या साइज रहने वाला है और यहाँ पे क्या क्या चीज़ें मिलने वाली हैं।
ये ऑलमोस्ट आपका 200 स्क्वायर फीट के आसपास है डाइनिंग एरिया।
जी जी। और यहाँ पर जो सामने देख पा रहे हैं ये किचन है,
सामने ओपन किचन है आपका, और आप मेरे लेफ्ट में ये आपका वॉशिंग एरिया, और इसके बाद में आपका किचन बाथरूम है
तो यहाँ पर ये फर्स्ट बाथरूम होगा, ये कॉमन बाथरूम है।
जी।
तो सारी जो क्वालिटी वगैरह है मेंटेन करके चलते हैं। तो ये फिटिंग वगैरह है सारा, सैनिटरी वगैरह। तो भैया ये अपना फर्स्ट बेडरूम है
ये फर्स्ट बेडरूम है।
और इसको,
ये अप्रॉक्स 150 स्क्वायर फीट के आसपास है ये वाला।
और मेन जो मास्टर बेडरूम है ये है।
जी।
सारी क्वालिटी आप लोग चेक कर सकते हैं किस तरह से यहाँ पे वर्क किया गया है। नीचे यहाँ पर किस तरह से यहाँ पर क्वालिटी की टाइल्स लगाई गई हैं। और ये मास्टर बेडरूम है, इसमें बाथरूम दी गई है।
अटैच बाथरूम है इसमें।
तो इसका क्या साइज रहने वाला है
बाथरूम का आपका लगभग आपका 70 फीट के आसपास है, 70 स्क्वायर फीट।
और जो ये सैनिटरी लगा रहे हैं वो किस क्वालिटी की लगाते हैं
सैनिटरी हम लोग जो यूज़ करते हैं फिनोलेक्स, सुप्रीम, ये ब्रांड यूज़ करते हैं।
और लाइट फिटिंग वगैरह?
ये आपकी हैवेल्स और कोना।
अच्छा, मतलब सारी चीज़ें अच्छी क्वालिटी की रहने वाली हैं।
जी।
तो चलिए भैया अगला बेडरूम दिखाइए हमें। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट बेडरूम की तरफ।
ये आपका ऑलमोस्ट 175 स्क्वायर फीट के आसपास है।
ये उससे बड़ा साइज है।
जी।
तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्वालिटी मेंटेन करी गई है किस तरह से। यहाँ पे सारी चीज़ें लगभग कंप्लीट हो चुकी हैं मकान की। तो चलिए अब हम आगे की तरफ चलते हैं।
आइए ऊपर चलते हैं।
चलिए ऊपर चल के देखते हैं किस तरह से यहाँ पे वर्क किया गया है। तो ये यहाँ पर स्टील की रेलिंग दी गई है। और अब हम आ गए ऊपर की तरफ। ये आपका ओपन एरिया है। यहाँ पर आप शाम के टाइम पे बैठ के एंजॉय कर सकते हैं, चाय स्नैक एंजॉय करेंगे। तो अब बताइए भैया,
ये एक ऊपर बेडरूम है और एक लैट्रिन है इसका अटैच।
तो यहाँ पर भी एक बेडरूम दिया गया है जैसे कि,
जी। जो आपका ऑलमोस्ट 175 स्क्वायर फीट के आसपास का साइज है उनका।
तो टोटल इसमें 3 बेडरूम है।
जी।
तो उसके बाद में ये बाथरूम है,
जी।
इसमें ये काम किया गया है सारा। और बाथरूम भी काफ़ी बिग साइज का है। और इसके पीछे सब ओपन एरिया है, ये ओपन एरिया रहने वाला है। यहाँ पे कई सारे मकान बने हुए हैं, पूरी डेवलप कॉलोनी है।
भैया एक बार प्राइस वगैरह के बारे में बता दीजिए,
ये वाला कॉस्टिंग है 39.5 लाख।
और इसमें कंस्ट्रक्शन कितना रहेगा?
इसमें कंस्ट्रक्शन जो आपका रहेगा 1350 स्क्वायर फीट।
जी, तो जैसे कि अपने पास में अभी किस किस साइज़ में अवेलेबल हैं मकान,
अभी अपने पास अवेलेबल हैं 675 स्क्वायर फीट, 15 बाई 45, 23 बाई 45 और आपका 1100 22 बाई 50।
तो जैसे कि हम प्राइस की बात करें तो स्टार्टिंग प्राइस क्या रहने वाली है?
स्टार्टिंग प्राइस हमारे पास जो मकान के रेट स्टार्टिंग है वो आपके हैं 24 लाख से।
जी, अगर कोई आता है तो यहाँ पर 24 लाख में भी एक अच्छा मकान उसको मिल जाएगा, वो रह सकता है 1 BHK, काफ़ी स्पेसियस रहता है और अच्छा मकान बन के तैयार हो जाता है।
जी जी जी
उसके बाद में अपने पास में क्या साइज़ अवेलेबल है? 23 45 बताया तो कुछ ऐसा।
23 45 ये आपका 1035 स्क्वायर फीट होता है जी।
हाँ, 1035 फुट है और वो भी 2 BHK बन के आएगा।
ये 2 BHK आपका रहेगा
और उसके बाद में 1100 स्क्वायर फीट साइज़ है, वो भी 2 BHK बनाएंगे, काफ़ी स्पेसियस बना के देंगे, है ना।
जी जी जी
और क्वालिटी जहाँ तक हमने देखी है तो सब अच्छी क्वालिटी का यूज करते हैं मटेरियल।
जी जी।
हाँ, और ठीक है। और जैसे कि आप सब जानते हैं, अगर इस तरह की आप लोकेशन में मकान लेना चाहते हैं, काफ़ी अच्छी लोकेशन है और कॉलोनी पूरी डेवलप है, मकान बने हुए हैं सारे और रोड वगैरह सारे अच्छे खासे हैं, लोगों के मकान भी बन रहे हैं नए नए। तो इस लोकेशन पे आप मकान ले सकते हैं अपना, और उसके लिए आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर मैंने स्क्रीन पर दे रखा है, कॉल करिए और या फिर आप whatsapp पर मैसेज भी कर सकते हैं। इंक्वायरी के लिए, साइट विजिट के लिए आप मेरे से डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मकान, मैंने आपको दिखाया था। ये पड़ता है द्वारका सिटी में, जो रामनगर के पास में पड़ती है लोकेशन। इस लोकेशन में आपको फार्म 4 कॉलोनी में भी मकान देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। और मकान आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। जो मकान की कॉस्टिंग वगैरह मैं भैया ने बता दी सारी, जो मकान का साइज था 30 बाई 45 था। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आप लोग लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करिए। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि इस तरह की वीडियो आपको रोजाना मिलती रहे। तो फिलहाल के इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।